Hello class six student student इस वीडियो में हम पढ़ेंगे पार्ट बारह साइना नेहवाल। ओके साइना नेहवाल के बारे में आप जानते होंगे, साइना नेहवाल का नाम आपने सुना होगा। ये एक बैडमिंटन खिलाड़ी है है ना? बैडमिंटन एक प्रकार का एक, इस प्रकार से खेला जाता है मतलब रैकेट से खेला जाने वाला खेल है और ये आयताकार मैदान में खेला जाता है, जिसको अपन रिंग कहते सॉरी कोर्ट कहते हैं, है ना? जिस मैदान पर खेला जाता है उस स्थान को अपन क्या कहते हैं? कोर्ट, ठीक? और ये रैकेट और शटल कॉक से खेला जाता है। शटल कॉक जो चिड़िया के पंख होते हैं ना, उस टाइप, चिड़िया के पंख का बना होता है और सामान्य भाषा में उसे ये शटल कॉक है ना, इसको हम चिड़िया भी कहते हैं, ठीक। तो चलिए चैप्टर शुरू करते हैं। क्या आपने चित्र में दी गई खिलाड़ी को कभी देखा है? इसको आई होप सभी ने देखा होगा। वह कौन सा खेल खेलती हैं? किन्हीं तीन महिला खिलाड़ियों के नाम बताइए। इन क्वेश्चन के आंसर आप अपने घर में सभी बड़ों को बताइएगा, ठीक है। बच्चों, इस चैप्टर में हम साइना नेहवाल से जुड़ी हुई विभिन्न बातों को अपन जान पाएँगे और साथ में जो बैडमिंटन खेल है उससे भी अपन परिचित होंगे, ठीक। तो शुरू करते हैं। साइना नेहवाल को कौन नहीं जानता? ये महान भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी हैं जो लाखों भारतीय लड़कियों के लिए प्रेरणा स्रोत बन चुकी हैं। वर्तमान में यह विश्व की शीर्ष वरीयता प्राप्त खिलाड़ी हैं, है ना। शीर्ष वरीयता मतलब वरीयता मतलब श्रेष्ठता, है ना। इस मुकाम पर पहुँचने वाली वे प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी हैं। वे ओलंपिक में कांस्य पदक पदक जीत चुकी हैं, है ना। ओलंपिक खेलों में कौन सा पदक जीत चुकी है वो? कांस्य पदक। ऐसा करने वाली करने वाली वे प्रथम महिला खिलाड़ी हैं। वे राष्ट्रमंडल खेलों में भी स्वर्ण पदक जीत चुकी हैं। उन्होंने अपने ही देश के की खिलाड़ी पीवी सिंधु, स्टूडेंट आपने पीवी सिंधु का नाम सुना है, तो उन्होंने अपने ही देश की खिलाड़ी जो पीवी सिंधु है उसको हराकर यह पदक जीता था। उनकी जीत का सिलसिला जारी जारी है। उनकी जीवटता और हौसले को सलाम। जीवटता मतलब हिम्मत, है ना। उन्होंने जिस हिम्मत और बहादुरी का जो अच्छा सा उदाहरण प्रस्तुत किया है उसको हम सलाम करते हैं। साइना को पद्मश्री, पद्म भूषण और सर्वोच्च खेल पुरस्कार राजीव गांधी खेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। साइना कराटे में भी ब्राउज बेल्ट जीत चुकी है, है ना। वे जीनियर सॉरी वे जूनियर विश्व चैंपियन जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी है। साइना का जन्म 17 मार्च 1990 को हरियाणा राज्य के हिसार शहर में हुआ था। उनके पिता हरवीर सिंह और माता उषा नेहवाल हैं। हरवीर सिंह भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र में वैज्ञानिक है। साइना की मां विश्वविद्यालय स्तर पर बैडमिंटन चैंपियन रह चुकी है। इसका लाभ साइना को हुआ। साइना ने बैडमिंटन का ककहरा अपनी मां से सीखा। ककहरा मतलब क से ह तक के अक्षर या वर्णमाला, है ना। मतलब पूरी एबीसीडी उन्होंने किससे सीखी? उनकी माँ से। हरियाणा के एक ठेठ रूढ़िवादी पर, परिवार से होने के बावजूद उन्होंने अपनी बेटी को हमेशा प्रोत्साहन दिया।
साइना का आरंभिक प्रशिक्षण हैदराबाद के लाल बहादुर स्टेडियम के कोच नानी प्रसाद की देखरेख में हुआ। उसके बाद उन्होंने द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित एस एस एम आरिफ और पुलेला गोपीचंद से प्रशिक्षण प्राप्त किया। ख्याति प्राप्त प्रशिक्षक विमल कुमार से भी उन्होंने बैडमिंटन के गुर सीखे। जो द्रोणाचार्य पुरस्कार होता है, पता लगा है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार किन्हें प्रदान किया जाता है है ना? आप नेट की सहायता से द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेताओं की सूची बनाकर अपने विद्यालय में लगा सकते हैं, ठीक है? तो आपको सर्च करना है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार किससे संबंधित है और कब दिया जाता है, ठीक। साइना को यहाँ तक पहुँचने में काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ी, मतलब उन्होंने बहुत मेहनत करी तब जाके वो इस मुकाम पर पहुँची। इसमें उनके माता पिता का काफ़ी अहम योगदान रहा है। साइना को बैडमिंटन सीखने के लिए घर से 25 किलोमीटर दूर जाना पड़ता था। वे सवेरे उठ उठ जाती और उनके पिता उन्हें स्कूटर पर बैठा कर ले जाते थे। वे बताती हैं कि रास्ते में उन्हें नींद आ जाती थी, इसलिए उनकी माँ उन्हें पीछे से पकड़ कर बैठती थी ताकि वे गिरे नहीं। साइना ने कभी बहाना नहीं बनाया। वे अपने माँ बाप और प्रशिक्षकों का दिल का सम्मान, दिल से सम्मान करती हैं। यही कारण है कि वे आज इस मुकाम तक पहुँची हैं और उनकी सफलता का सिलसिला अब भी जारी है। साइना के जीवन की कुछ दिलचस्प बातें हैं जिन्हें हम बहुत कम जानते हैं। साइना अपने माँ बाप की दूसरी औलाद है। उनका परिवार रूढ़िवादी रहा। साइना का कहना है कि जब उनका जन्म हुआ था तब उनकी दादी बहुत निराश हुई थी। स्टूडेंट, कभी कभी ऐसा होता है ना कि हमें देखने को मिलता है कि जब कहीं लड़की पैदा होती है तो बहुत दुख मनाते हैं। मतलब आज भी दुनिया में ऐसे लोग हैं, ये तो चलो उस टाइम की बात है, लेकिन आज भी कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर बेटियों के मनाने पे दुख दुख प्रकट किया जाता है। वहीं दूसरी ओर जब बच्चे पैदा वो होते हैं, लड़के पैदा होते हैं तो खुशियाँ मनाई जाती हैं, है ना। तो हमें बेटे और बेटी में कभी फ़र्क नहीं करना चाहिए, दोनों समान होते हैं और बेटी का भी उसी प्रकार से आदर और सम्मान करना चाहिए जिस प्रकार बेटे का करते हैं। तो वो बताती हैं कि साइना नेहवाल की उन्हें साइना का कहना है कि उनका जन्म हुआ था तब उनकी दादी भी बहुत निराश हुई थी, मतलब उनको अच्छा नहीं लगा था। उन्हें लगा था कि पहली भी संतान बेटी ही है और दूसरी भी बेटी ही हो गई। वे तो कई दिनों तक साइना का मुंह देखने भी नहीं आई, लेकिन आज उनकी सोच बदल गई है। साइना ने समाज को यह दिखा दिया है कि बेटे और बेटी में कोई फर्क नहीं है। अगर बेटी को भी सही मार्गदर्शन, प्रशिक्षण और परिवार का समर्थन मिले तो वह नए मुकाम बना सकती है। आज उनकी दादी मानती हैं कि बेटा और बेटी में कोई फर्क नहीं है। आज उन्हें अपनी पोती पर गर्व है। वे भी मानती हैं कि अगर बेटियों को भी सही मार्गदर्शन और सहयोग मिले तो वे भी पूरे देश और समाज, पूरे परिवार का नाम रोशन कर सकती हैं। आज साइना नेहवाल पर केवल परिवार को ही नहीं, पूरे भारतवर्ष को गर्व है, है ना।
तो स्टूडेंट, ये आपका चैप्टर था। तो इसमें हमने पढ़ा कि साइना नेहवाल के जीवन के बारे में कुछ बातें भी हमने जानी और समझी। अब देखिए, साइना नेहवाल की कुछ मुख्य उपलब्धियां हैं। स्वर्ण पदक राष्ट्रमंडल खेल 2018 में क्वींसलैंड में, कांस्य पदक लंदन ओलंपिक 2012, कांस्य पदक विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2017 में, स्वर्ण पदक राष्ट्रमंडल 2000 राष्ट्रमंडल खेल 2010 एकल। विजेता ऑस्ट्रेलिया सुपर सीरीज 2016, रजत पदक राष्ट्रमंडल खेल 2010 मिश्रित। विजेता ऑस्ट्रेलियन सुपर सीरीज 2014, स्वर्ण पदक विश्व जूनियर चैंपियनशिप 2008 पुणे, कांस्य पदक उबेर कप 2014 दिल्ली, कांस्य पदक राष्ट्रमंडल खेल 2006 मेलनबर्ग मेलबर्न। बैडमिंटन के बारे में कुछ पढ़ लेते हैं। बैडमिंटन का आरंभ उन्नीसवीं सदी सदी के मध्य में ब्रिटिश भारत में माना जा सकता है। ब्रिटिश ब्रिटिश छावनी शहर पूना में यह खेल खास तौर पर लोकप्रिय रहा, इसलिए इस खेल को पूनाई के नाम से भी जाना जाता है। शुरू में हवा या गीले मौसम में इसे ऊन के गोलों से खेलते थे, फिर शटलकॉक ने बाजी मार ली। इस खेल को ब्रिटिश अधिकारी सेवानिवृत्ति के बाद अपने साथ वापस ब्रिटेन ले गए, जहां इसे पुनः विकसित किया गया और नियम बनाए गए। स्टूडेंट, आओ करे वन का पीडीएफ मैं आपको सेंड कर रही हूँ, तो आप अपनी बुक में टिक लगा लीजिए। आओ करे टू क्वेश्चन आंसर मैं आपको सेंड कर दूंगी। आओ करे थ्री भी मैं आपको सेंड कर रही हूँ, तो आप लिखिए। उसके बाद में देख लेते हैं लिंग। लिंग किसे कहते हैं। आ, लिंग के बारे में आपको बस समझाना चाहूँगी कि पुल्लिंग, जिस शब्द से पुरुष जाति का बोध हो उसे पुल्लिंग कहते हैं, जैसे दादा, पिता, बालक आदि। और स्त्रीलिंग जिस शब्द से महिला जाति का बोध होता है उसे स्त्रीलिंग कहते हैं, जैसे दादी, माता, बालिका आदि। I hope आप लिंग के बारे में अच्छे से जानते और समझते हैं। अब देख लेते हैं लिंग कैसे करें लिंग पुल्लिंग की शब्दों की पहचान। जिन शब्दों के अंत में आ, आव, आपा, आवा, पन, क, त्व, ना, य आदि प्रत्यय लगते हैं वे क्या कहलाते हैं? पुल्लिंग होते हैं, जैसे खाना, गायक, जोड़ा, बचपन, पहनावा, पकोड़ा आदि। ओके, नेक्स्ट, पर्वतों और समुद्रों के नाम भी पुल्लिंग होते हैं, जैसे हिंद महासागर, हिमालय, विंध्याचल आदि। देशों के नाम पुल्लिंग होते हैं, जैसे इंग्लैंड, पाकिस्तान, भारत, चीन, रूस आदि। अधिकांश पेड़ों के नाम भी पुल्लिंग होते हैं, जैसे आम, नारियल, बरगद आदि, है ना। इसमें इमली, लीची, नारंगी, नाशपाती ये सब अपवाद है। ठीक, महीनों व दिनों के नाम पुल्लिंग जैसे जनवरी, फरवरी, बैसाख, जेठ, सोमवार, मंगलवार आदि। उसके बाद में ग्रहों के नाम भी पुल्लिंग होते हैं, जैसे सोम, शनि, बुध, राहु, सूर्य। अब देखो कैसे करें स्त्रीलिंग शब्दों की पहचान। पुल्लिंग शब्दों की पहचान तो हम इस प्रकार से कर सकते हैं और स्त्रीलिंग शब्दों की जिन शब्दों के अंत में आई, आवट, ईया, ई ई, नी, री, ली आदि प्रत्यय लगे होते हैं, वे स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे आज़ादी, घबराहट, गुड़िया, डिबिया, बुराई, सजावट आदि। भाषा, बोलियों और लिपियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे उर्दू, पंजाबी, पहाड़ी, जापानी आदि। नदियों और झीलों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं, गंगा, यमुना, नर्मदा, है ना। तिथियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं, अमावस्या, तीज, पूर्णिमा। नक्षत्रों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं, भरणी, स्वाति, रोहिणी, इस प्रकार से। अब शब्दों के लिंग बदलने के लिए कुछ नियम आपकी बुक में दे रखे हैं, पेज नंबर सेवेंटी नाइन पर, ये आपको रीड करना है। ओके, कुछ शब्द सदैव पुल्लिंग होते हैं, यह भी जानते हैं। कुछ शब्द सदैव पुल्लिंग होते हैं, जैसे तोता, भालू, मगरमच्छ, पशु, गेंडा आदि। कुछ शब्द सदैव स्त्रीलिंग ही होते हैं, जैसे मक्खी, कोयल, छिपकली, चील, मैना, गिलहरी आदि, है ना। कुछ शब्दों के आगे नर और मादा जोड़कर उनका लिंग परिवर्तन किया जाता है। कुछ ऐसे शब्द भी होते हैं जो स्त्री और पुरुष दोनों के लिए समान रूप से प्रयोग किए जाते हैं, जैसे प्रधानमंत्री, डॉक्टर, खिलाड़ी, राष्ट्रपति, मंत्री आदि। ओके, उसके बाद देखते हैं आओ करें फोर। दिए गए वाक्यों के आगे सही या गलत का निशान लगाइए। स्टूडेंट, ये मैंने आप, आपकी बुक में फिल कर दिया है, तो आपको पीडीएफ सेंड कर रही हूँ, आप अपने बुक में फिल कर लीजिएगा। ठीक, आओ करें फाइव भी मैं आपको सेंड करूँगी, तो आप अपने बुक में फिल कर लीजिएगा। ठीक, उसके बाद देखते हैं वचन पढ़िए और समझिए। साइना ने एक ही नहीं अनेक पदक जीते। साइना अपनी माँ बाप और प्रशिक्षकों का दिल से सम्मान करती हैं।